पर जो कि है quad cancelled. Quad की जो मीटिंग थी वो कैंसिल हो चुकी है और इंडिया का यहाँ पर इस पूरे मुद्दे को चलते हुए एक बड़ा स्वागत हुआ है। Quad को समझेंगे, ये मीटिंग क्यों कैंसिल हुई है इसको समझेंगे, और इसी मुद्दे से रिलेटेड है जो मैंने यूएस का जो डेट डिफॉल्ट या फिर क्राइसिस या कोलैप्स कुछ भी आप बोलो, वो जो टॉपिक मैंने आपको शुरू शुरू में बताया था वो टॉपिक भी इसी से रिलेटेड है। दोनों टॉपिक्स को एक ही साथ मर्ज करके हम पढ़ने वाले हैं। अगले दस मिनट आप सभी के लिए बेहद ज़रूरी होने वाले हैं, तो दस मिनट आप सभी को मेरे साथ जो है यहीं पर बने रहना है। शुरू करते हैं। Quad आप सभी को पता है, quad का मतलब होता है चार। किसी भी कोई भी ग्रुप हो, इंसान हो, कुछ भी हो, अगर चार चीजें हैं तो उसको हम बोलते हैं quad. तो quad का एक समूह बनाया हुआ था हम चार कंट्रीज ने। नाम बता दीजिए फटाफट, बहुत आसान है, बहुत बार पढ़ाया हुआ है। quad कंट्रीज कौन कौन सी हैं, मैं आपको रीजन बता देती हूँ कि क्या रीजन है। तो हाल ही में, हाल ही में जो है ये जो सर हैं, आप जो बाइडन मेरे पीछे देख सकते हैं, जो बाइडन ने हाल ही में बोला है कि मैं जो है यहाँ पर इस Quad Summit को अटेंड नहीं कर पाऊंगा, जिसके चलते जो है ये पूरा समिट जो है कैंसिल कर दिया गया है। Quad summit cancelled after Joe Biden pulls out of Australia trip. इनको हाल ही में इसी हफ्ते और अगले हफ्ते में ट्रैवल करना था तीन जगह, ठीक है, तीन जगह यानी तीन कामों के लिए जो है इन्हों इनको ट्रैवल करना था। एक तो जी सेवन का समिट होना था, एक पापुआ न्यू गिनी करके एक आइलैंड है वहां पर ट्रैवल करना था, और उसके बाद Quad Summit के लिए सिडनी यानी ऑस्ट्रेलिया में जाना था, ठीक है। अब ये तीनों ट्रिप्स कैंसिल नहीं हुई है, जी सेवन के लिए ये अभी भी आ रहे हैं, G seven countries, G seven grouping को ये अभी भी अटेंड करने वाले हैं। थोड़ा सा मैपिंग की तरफ चलते हैं तो जब मैं सिडनी की बात कर रही हूं तो वो ऑस्ट्रेलिया में पड़ता है। ऑस्ट्रेलिया के जस्ट ऊपर एक आइलैंड देश आपको देखने को मिलेगा, पापुआ न्यू गिनी, ठीक है। सो क्या कहां कहां वो जाने वाले थे, जी सेवन का समिट करने के लिए जाने वाले थे जो बाइडन, जो कि अभी भी आने वाले हैं, जी सेवन के समिट के लिए वो अभी भी आने वाले हैं। तो यहां पर एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क उठ जाता है कि जी आप जी सेवन कंट्रीज का जो ये समिट होने वाला है, ठीक है, यहां पर आप ये देख सकते हैं G seven summit in Hiroshima, ठीक है, तो यहां पर आप आने वाले हो, ठीक है, ओके, हाँ जी। सो जी सेवन के समिट के लिए आप आने वाले हो। Sorry, there was a some there was some sound, कुछ अभी मुझे फायर अलार्म का साउंड सुनाई दिया, इसलिए मैंने एक मिनट का पॉज ले लिया था। एनीवेज शुरू करते हैं। हम्म, तो क्वेश्चन सबसे बड़ा जो मैं बोल रही थी वो ये है कि जी आप जो है जापान में जी सेवन का समिट अटेंड करने आ रहे हो, जापान कहाँ पर है? जापान है ये, ठीक है। जापान आ रहे हो आप, ऑस्ट्रेलिया नहीं आ सकते Quad Summit करने के लिए, आप पापुआ न्यू गिनी इसी के नीचे पड़ता है, आप ये नहीं आ सकते। सो, सबसे बड़ा क्वेश्चन ये है कि quad क्या इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए? इन्होंने जो रीजन दिया है, इन्होंने क्या रीजन दिया है? खैर इन्होंने तो कोई रीजन नहीं दिया, वो रीजन इतना you know सबको दिखाई दे रहा है कि हम सब समझ सकते हैं कि ये ऐसा क्यों कर रहे हैं। प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम है यूएस में किसी भी टाइम एक you know US के ऊपर ना कर्जा बहुत ज़्यादा हो गया है और वो कहीं ना कहीं एक क्राइसिस क्राइसिस की सिचुएशन में जाने वाले हैं। ये एक प्रॉब्लम है। यूएस में क्या होता है कि एक लिमिट सेट करी जाती है कि जी इससे ज़्यादा, इस लिमिट से ज़्यादा ना आप डेट नहीं ले सकते, आप कर्जा नहीं ले सकते, आप बाहर से पैसा नहीं ले सकते, या फिर आप इस लिमिट से ज़्यादा खर्चा नहीं कर सकते हो। ये एक लिमिट तय करी जाती है। वो लिमिट भी मैं आपको यहाँ पर दिखा देती हूँ। ये मैप देखिएगा, जी ये देखिएगा, यहाँ पर एक सीलिंग है जो सेट करी जाती है, जो कि डॉलर थर्टी ट्रिलियन की सीलिंग जो है वो सेट करी गई थी, ठीक है। ये ये जो सीलिंग है ये आपको सीधा सीधा क्रॉस होती हुई दिखाई दे रही है और यही प्रॉब्लम है। तो बाइडेन की जो गवर्नमेंट है वो कह रही है कि जून एक से पहले, जून एक इसकी डेडलाइन है, जून एक से पहले ये सीलिंग को बढ़ाया जाए, ये सीलिंग को और ऊपर कर दो, मुझे और पैसे दे दो ताकि हम जो भी खर्चा वगैरह करना है, जहां भी जिसको भी पैसे देने हैं हम दे दें, और एक सीलिंग को ही लिमिट आप बढ़ा दो। अब वहां जो दूसरी ऑपोजिशन लीडर्स हैं, पूरा पार्लियामेंट है, जो सब लोग हैं जो भी फैसला लेते हैं, वो सब लोग कह रहे हैं कि नहीं, हम ऐसा नहीं कर सकते हैं, ठीक है, आप एक लिमिट से ज़्यादा पैसा नहीं खर्च कर सकते हो, नहीं बाहर से ले सकते हो। ये एक्चुअली वहां पर प्रॉब्लम हो रही है और इसी के चलते जो है उन्होंने इस समिट के लिए भी मना करा है। ये <coughs> प्रॉब्लम है, ठीक है। जिन स्टूडेंट्स को नहीं पता तो I am sure आपको ये मुद्दा क्लियर हो गया होगा कि जी इन्होंने आना था, तीन जगह आना था और उसमें से जो है quad इन्होंने अभी कैंसिल कर दिया है। जिनको नहीं पता G seven summit, G seven countries के बारे में और इस पूरे ग्रुप के बारे में, तो जी सेवन कंट्रीज में वो सारे विकसित देश आते हैं, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपका Germany, UK, France, Canada, US, Italy और जापान, सारे विकसित देश जो हैं वो आते हैं। जी सेवन ग्रुप को हम पहले जी एट ग्रुप बोलते थे क्योंकि इसमें रशिया भी हुआ करता था। अब रशिया को निकाल दिया गया है 2014 में, क्योंकि रशिया ने यूक्रेन का एक पार्ट होता था पहले क्रीमिया, उसको एनेक्स कर लिया था। वो क्रीमिया बड़ा ही इंपॉर्टेंट था, लोकेशन उसकी इंपॉर्टेंट थी। अरे वर्ल्ड मैप है ना मेरे पास, वर्ल्ड मैप में दिखाती हूँ आपको कहाँ पर है क्रीमिया। मुझे तो वर्ल्ड मैप पर्सनली देखना बड़ा पसंद है और क्योंकि क्लैरिटी बड़ी होती है इससे, ठीक है। So I am not sure इसमें हम देख पाएंगे या नहीं। Mm, थोड़ा सा अगर आ, नहीं, इसमें क्लियरली नहीं दिख पाएगा। यहाँ पर रशिया तो है, यूक्रेन क्लियरली नहीं दिख रहा है, कोई बात नहीं। यूक्रेन वाला जो पार्ट है आपने काफी बार मैप में देखा होगा रशिया यूक्रेन वॉर के चलते, तो यूक्रेन का एक पार्ट है, यूक्रेन के नीचे पड़ता है वो क्रीमिया करके, तो वो ना वहां पर एक बड़ा इंपॉर्टेंट पोर्ट है, ठीक है, सेवास्तोपोल पोर्ट करके एक पोर्ट है जिसको रशिया यूज करता था और क्रीमिया ने बोला कि हम तुम्हें अब ये यूज नहीं करने देंगे, तो रशिया ने क्या किया, वो पूरी जो है वो पूरे आइलैंड को ही ले लिया कि ठीक है तुम हमें पोर्ट मत यूज करने दो, हम तुम्हें पूरा ही ले लेते हैं, ऐसे करके एनेक्स कर लिया। तो इन जी सेवन कंट्रीज ने निकाल दिया अपने से बाहर। अब पता है ये भी न्यूज़ आई थी बीच में, मैंने आप एक शॉर्ट्स भी बनाया था कि आ, हाल ही में जो इंग्लैंड है, मैंने आपको अभी सारे ग्रुप्स दिखाए, ठीक है, इंग्लैंड जो है वो इंग्लैंड यानी यूके का पार्ट है इंग्लैंड। इंग्लैंड ये कह रहा है कि जी सेवन कंट्रीज में हमें इंडिया को भी शामिल करना चाहिए, जो कि एक बहुत ही बड़ी न्यूज़ होगी अगर ऐसा सच में होता है तो, ठीक है। अगर ये, क्या ये ग्रुप दोबारा जी एट बन जाएगा, खैर वो एक अलग पार्ट है, बट ये एक इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है जो मैंने आपके साथ कवर किया था, बड़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, ठीक है। Okay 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 <clears throat> right, so ये आपको पता होना चाहिए, राइट। अगर मैं बात करती हूँ quad की, तो quad में चार देश आते हैं, इंडिया, जापान, यूएसए और ऑस्ट्रेलिया। ये अलास्का यूएस का ही पार्ट है, ठीक है। सो ये चार देश आते हैं, तो आपको इतना पता चल गया होगा। ये बड़ी अच्छी पिक्चर्स थी, पिक्चर थी, मुझे अच्छी लगी। तो यहाँ पर ये जो है, ये पूरा पार्लियामेंट जो है वहाँ पर कोलैप्स होता हुआ, ऐसे टूटता हुआ बिखरता हुआ दिखाई दे रहा है, राइट। और ये क्रैश होने की और ये सारी चीज़ें जो है हमने पढ़ ही ली हैं। तो I hope ये पूरा मुद्दा आपको समझ आ गया होगा, ये समझ आ गया होगा कि ये मीटिंग क्यों कैंसिल हुई है। और आ, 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 ये ऑस्ट्रेलिया के जो पीएम हैं उन्होंने आ, हमारे जो पीएम हैं उनको जो है बोला है कि आपका स्वागत है यहाँ पर। तो कहीं ना कहीं एक ऑस्ट्रेलिया और इंडिया की जो एक रिलेशनशिप है वो और ज़्यादा स्ट्रांग होती हुई दिखाई दे रही है, इसीलिए हमारे लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी भी है। खैर ये बहुत अच्छी बात है नहीं पूरे ग्लोबल उसके लिए, यानी ग्लोबल सिनेरियो में अगर हम देखें तो बहुत अच्छी बात है नहीं कि अचानक से उन्होंने मना कर दिया, बाइडन ने मना कर दिया आने से। पापा न्यू गिनी के, पापा न्यू गिनी ने तो उस दिन जिस दिन बाइडन आने थे उस दिन अपना हॉलीडे भी डिक्लेयर कर दिया था, वो उनको भी एक अलग ही डिसअपॉइंटमेंट है। बाकी अच्छा डिसीजन है नहीं as far as I can think of, ठीक है, ऐसे अचानक से मना कर देना is not a good decision, is not a wise decision. Anyways, so I hope ये दोनों टॉपिक्स कैसे इंटरकनेक्टेड हैं ये आपको समझ आ गया होगा। और जो मैं आपको हमेशा बार बार पढ़ाती रहती हूँ कि डी डॉलराइजेशन का टाइम चल रहा है, हम लोग गोल्ड ज़्यादा खरीद रहे हैं, हम लोग डॉलर को बाईपास कर रहे हैं, कहीं ना कहीं डॉलर की वैल्यू कम होती जा रही है, रुपी का जो है रिकग्निशन बढ़ता जा रहा है, ठीक है। आप सिर्फ एक्सचेंज रेट को कंपेयर करते हो कि क्या मैम क्या बोल रहे हो, एक रुपये अस्सी।